48MP, 64MP, 108MP यार ये चीज़ हमने यार बहुत सारी देखिए mobile phones के अंदर लेकिन फिर भी जो flagship level के महेंगे phone आते जैसे हम बात करें iPhone की तो वहां पर आज भी 12MP मिल रहा था लेकिन लग रहा है कि आने वाले समय में iPhone और बाकरी सारी जो कंटनी से जादा megapixel वाले count के उपर move कर रहे हैं फिल पीछे के simple सा logic यह हो जाता है क्योंकि काज के समय में कुछ ऐसे features हो गए जो जादा megapixel के साथ possible हो ही नहीं सकते और यही एक main reason है कि बाकरी सारी जो कंटनी से नहीं तो दीरे दीरे आजकल जादा megapixel की पीचर भाग रही है एक example बताता हो आपको जैसे की बात करें गार्ण 8 के video recording की 8 के video recording की कैसा feature है जो आप 12 megapixel की image sensor के साथ करी नहीं सकते 8K के अंदर approximately 33 megapixel का यूज किया जाता है और बात करें वो 16-9 के format में होता है image sensor होता है 4-3 में तो वहां पर आपको कहीं ना कहीं 48-50 megapixel का image sensor यूज करना पड़ेगा तभी जाके अप उसका यूज करके 8K में video record कर पाएंगे क्योंकि पिछले कुछ समय में देखा तो 8 की video recording का जो feature है flagship phone के अंदर काफी ज़ा market किया जा रहा है और low image sensor के साथ ये चीज पॉसिबल नहीं है और शायद apple है ना हो सकता है upcoming जो एक साल चोड़के जो दूसरा iPhone आने वाला ना वहां पर वो लोग ये चीज ट्राइक करें और आपको 8K video recording का feature दे लेकिन सिर्प ऐसी बात नहीं है यहां पर थोड़ा सा difference होने वाला है यानि कि megapixel की वहर क्या थी पहले आपको budget phone में देखने को मिली थोड़े सस्ते phone में 48, 64, 108 भी देखने को मिले लगा है 20,000 से कम में और कुल मिला के उसको यूज किया जा रहा है ना वो यूज किया जा रहा है marketing perspective के लिए जी हाँ आप लोग ने सही सुना यानि कि बड़े से बड़ा number दखा के phone को बेशना यहाँ पर image quality की उपर इत्ता जादा focus नहीं जिया जाता लेकिन अगर हम बात करें आने वाले समय में Samsung और Apple जैसी जो companies है यह megapixel से जादा sensor size को prioritize करेंगी और बड़े sensor size का यहाँ पर उसे बड़ा benefit यह होता है कि यहाँ पर आपना जादा light को grab कर सकते हो जिसका benefit रहे रहेगा कि यहाँ पर dynamic range अच्छी देखने को मिलेगी light जादा grab होगी तो जादा information होगी किसी को post processing करनी है image की processing अगर अच्छे से करनी है जैसे google camera वगरा तो उसके लिए जाद information होगी और वो जाद अच्छे तरीके से काम कर पाएगा इवन इसका जो benefit है वो low lighting condition के अंदर भी देखने को मिलेगा और किसी को low light के अंदर video बनाना है उसकी quality भी इंप्रूव हो जाएगी इवन बात करें इसका एक benefit ये भी रहा कि upcoming आने वाले phones में आपको HDR video recording का जो feature वो भी standard बनता हुए देखने को मिलेगा क्योंकि HDR video जब भी record होता है तो हमेशा sensor को थोड़ी ज़ाद light के requirement रहती है वहाँ एक benefit होगा लेकिन वहीं बात करें Megapixel में Megapixel में हमेशा कहानी ये रहती है कि जब भी आप जादा Megapixel कर देते हो image जादा sharp हो जाती है और उसके अंदर आप बहुत ही जादा अगर zoom करते हो तो भी image के अंदर pixelation आपको देखने को नहीं मिलता लेकिन normal world के अंदर 12 Megapixel is enough उसके अंदर आप images अच्छे तरीके से capture कर सकते हो plus zoom कर सकते हो और शायद यही एक reason है कि जितने भी mobile phone companies जो है न वो अगर बड़े image sensor यूज़ कर रही है जादा Megapixel बाला भी 48 यूज़ कर रही है तो 12 Megapixel का output बना कर देगा अगर 64 यूज़ हो रहा है तो उसके आपको 16 Megapixel की images देखने को मिलेगी 108 यूज़ हो रहा है तो वहाँ पर आपको 12 Megapixel की images देखने को मिलेगी यहाँ पर मैंने बाकी सारे phones भी चेक करे थे Realme 8 Pro को चेक किया था यहाँ पर मैंने Motorola के Moto जो G60 आता है उसके अंदर भी देखा तो 12 Megapixel का output बनाता और 12 Megapixel के output में आपको color, dynamic range और sharpness के काफी एक अच्छा balance देखने को मिलता है लेकिन पहले क्या problem थी कि जो initial generation आई थी 48 और 64 वाली जो आज के समय में आपको majority phones में 48 और 64 देखने को मिलते है वहाँ पर क्या जाता है 4-in-1 पिक्सल बिनिंग की जाती है अब उसका फायदा यह रहता है कि 4-in-1 या 9-in-1 अगर हम पिक्सल बिनिंग कर रहे हैं यहाँ तो क्या होगा कि जो mobile phone के अंदर जो pixels होगे वो multiple pixel merge होगे single pixel की तरीके से भेप करेंगे और आपको एक बड़े pixel जैसे experience देखने को लेगा लेकिन problem यह रह जाती है कि 4 pixel को merge करके आप जब एक बड़ा pixel बनाते हो तो वहाँ पे कही ना कही sharpness वग्रा में lose हो जाता है इसलिए काफी सारे phones जब initially पहले 48, 64 या 108 के साथ आयते वहाँ पे आपको इमेज के जो sharpness है वह ते अच्छी देखने को नहीं मिलती थी इवन बात कर तो color fringing की भी problem rotates करी गई थी यह भी बात है यानि कि जब आप जूम करते हो तो जो colors हो थे na edges पे वह काफी जादा fringe होने लगते थे तो जी हाँ यह भी काफी बड़ी problem phase की गई थी लेकिन अब लग रहा है कि आने वाले sensor में अगर इस problem को solution निकलता है तो definitely आपको 48-50 एक नया trend देखने को मिलेगा जहां पर जादा megapixels तो होंगे लेकिन इतने जादा megapixel भी नहीं कि उसे एकदम से जादा exagrate किया गया जैसे की example लो अभी क्या होने वाला कि Xiaomi अपना 200 megapixel वाला image sensor वाला phone निकान लेवाली लेकिन एक बात ये भी है कि बड़े megapixel जादा megapixel के भारे में जब हम बात करते हैं तो हमारे दमाग में जब बड़ा number आता है तो उसे बेशना काफ़ी जादा असान होता है और बाकी सारी companies जोंगे वो जादा megapixel की उपर जाएंगी लेकर भी बात करें Samsung ये Apple जैसे company की इनकी अभी philosophy क्या भी change हो गई है यानि कि especially बात करें Samsung की तो एक leak से पता चला है कि वो जादा megapixel से जादा बड़े image sensor को prioritize कर रहे है और 48-50 से जादा उनका जाने का प्लान नहीं कि जब वर जैसी 180 या 200 डाल कर दें इससे better यह रहा है कि वो जादा बड़े image sensor का फायदा उठा है क्योंकि वहाँ पर आपको benefit जादा देखने का उलता है तो देखा तो जादा megapixel का trend तो definitely आही गया है और आने वाले समय में और जादा megapixel भी देखने को मिलेगी एवन 1000 megapixel भी देखने को मिलेगा लेकर एक important बात यहाँ पर यह भी है कि यहाँ पर आपको better pixels भी देखने को मिलेगी जो आने वाले phones होगे यहाने कि iPhone की बात कर ले यहाँ पर Samsung S22 series के बारे में बात कर ले इन सब के अंदर आपको better pixels इवन क्या पता जो आने वाले Google Pixel के phone है वहाँ पर भी इस टाइप की चीज़े यूज कीज़े क्योंकि इस टाइप की चीज़े काफी जादा trend में आरे है उसका यूज भी है लेकिन एक काफी बड़ी problem है ज़्यादा megapixel बड़े में sensor के साथ जूड़ी है वो है यहाँ पर phone के अंदर इस पे अभी camera हम औरेडी काफी ज़्यादा बड़ा हो गया और इसके अंदर और बड़ा गरी में sensor fit करते है camera हम पहले से और ज़्यादा बड़ा होने आल है तो definitely phone की thickness और camera पे कैसी चीज़ रहेगी जिसे companies को manage करने की ज़रूरत है इसके साथ एक और problem ही रहेगी wide aperture के साथ अगर aperture ज़्यादा बड़ा हो जाता और बड़ा में sensor है तो वहाँ पे autofocus की problems आपको देखने को मिलते है और जो plane of focus वो काफी चोटा हो जाता है यह problem है ना initially काफी सारे phones के साथ है थी थोड़ी बहुत softer वगरा से fix करने कोशल करी थी लेकिन फिर भी काफी हद तक phones के अंदर यह observe की गई थी तो definitely जादा megapixel का fine benefit तो रहता है कि आप obviously zoom image कर सकती 8K में video record कर सकते है लेकिन pixel binning करी है अगर आपको better pixels सेखने को मिले तो हाँ उसका फायदा जो होता है वो उठाया जा सकता है photographic के अंदर even video के अंदर भी even जादा megapixel का उठा के फायदा यहाँ पर EIS को भी better implement किया जा सकता है और एक benefit यहाँ पर यहाँ पर यह भी है और जो महेंगे phones होंगे वहाँ पर ऐसा होगा कि आपको megapixel शायद कम देखने को मिले यानि कि 40-50 तक ऐसे देखने को मिले 100 है उसके उपर कम देखने को मिले लेकिन जो थोड़े affordable सस्ते phone होंगे 20-25 जार है उससे कम range के अंदर आने वाले 100-200 megapixel उसमे एक नए ट्रेंड सा आने वाल है तो जी हाँ जादा-जादा megapixel की entry mobile phones के अंदर होने वाली है देखते हैं आने वाले से mobile phone के camera के पोखों में इसके तरीके से improve होती है और कहीं ऐसा नहीं कि जादा megapixel का दिखा के सर्फ एक marketing gimmick निकले रियल वल्ड में जो image चीज होती है उसके ओपर कोई बड़ा-बारी difference देखने को ना मले तो देखते हैं हने वाले समय कहानी क्या रहती है विलाल के समय ये कहानी खताम होती है यहाँ पर आपके megapixel वार की देखा तो megapixel वार एक अलग टरन ले चुकी है पर आपके शुकी है